Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पॉलिसी बाज़ार डॉट कॉम पे आप यूज़र आईडी और पासवर्ड कैसे पता करेंगे। Okay, so first of all आप लोग पॉलिसी बाज़ार डॉट कॉम को ओपन कर लीजिएगा। अब देखिए दो तरीके मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। लाइक आपको माय अकाउंट पे क्लिक करना है अगर आपने ऑलरेडी लॉगिन किया होगा तो। अब यहाँ पे आने के बाद आप देख पाएंगे my account कहाँ गया, हाँ प्रोफाइल पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपका ईमेल आईडी भी आपको यहाँ पे शो कर देगा, ठीक है। Then okay, access denied, I don't know कि ऐसा क्यों हो रहा है। यहाँ पे आपका ईमेल आईडी भी आ जाएगा, आपका मोबाइल नंबर भी आ जाएगा। कॉन्टैक्ट डिटेल में आप लोग यहाँ पे प्रोफाइल में जाएंगे तो आपको जितने भी इन्फॉर्मेशन रहती है वो आपको देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे काफ़ी लोगों का डाउट है कि हम इसमें पासवर्ड कैसे देखेंगे, तो देखिए पासवर्ड की यहाँ पे नीड ही नहीं पड़ती। अगर आप साइन इन भी करेंगे ना तो आपको मोबाइल नंबर डालना रहता है अपना, ओटीपी आएगा, आप साइन इन कर सकते हैं, या गूगल के साथ साइन इन करना है, ईमेल आईडी के साथ साइन इन करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। ओके, तो पासवर्ड का कोई झमेला यहाँ पे नहीं है। और अगर आपको ईमेल आईडी और अपनी प्रोफाइल देखना है तो my account पे जाकर के आप लोग अपनी प्रोफाइल को देख सकते हैं। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.